sahara india की कहानी पूरे देश के सामने है। किस तरह से आम जनता को ठगने का काम किया और मौजूदा सरकार, भाजपा सरकार किस तरह से आम जनता को मदद कर रही है। हमारे चैनल पर कई लोग कमेंट कर रहे हैं कि सर आप सहारा इंडिया से जुड़ा हुआ खबर दिखाएं ताकि कुछ असर पड़े। कोई बात नहीं, मैं दिखाऊंगा, मैं दिखाता रहूंगा। लेकिन ये जो मोदी सरकार है, भाजपा सरकार है, जिसने चुनाव के समय वादा किया था कि सत्ता में मुझे आने दो, सभी के खाते में पाई पाई सहारा इंडिया का पैसा वापस लौटाऊंगा, क्या ये सत्य हुआ? नहीं हुआ। एक भाई साहब हैं, बिहार के रहने वाले हैं, वो अपना दुख जाहिर कर रहे हैं हमारे साथ। उनका दुख मैं क्या बताऊं। उनकी दो बेटियां, एक बेटी की शादी इन्होंने कर्ज लेकर करा दी, दूसरी बेटी को इनको शादी करवानी है। इनके बेटे भी हैं। भाई साहब नौकरी पाने के लिए दर दर भटक रहे हैं, कभी दिल्ली आते हैं, कभी कलकत्ता जाते हैं और इन दिनों उत्तर प्रदेश में ये ठोकर खा रहे हैं। मैं चाहूंगा जो सहारा के पीड़ित हैं, जिन्होंने अपना कमाई खेत बेचकर लगा दी, उसकी कहानी आप तक पहुंचे, यह कहानी जन जन तक फैले और साथ साथ भाजपा के जितने भी अंधभक्त हैं वो देखें। सहारा इंडिया में सिर्फ कांग्रेस के लोग ही ने इन्वेस्ट नहीं किया है, भाजपा के लोग ने भी इन्वेस्ट किया है। कांग्रेस तो सुब्रत राय को जेल भेजने का काम किया और भाजपा कुछ नहीं। सबसे पहले आप इस दुख भरी बातचीत को सुने।
हेलो।
जी बताइए, क्या समस्या हो रही है आपके साथ?
जी सर, हम मेरा नाम विनय कुमार, अ, पिता का नाम वशिष्ठ चंद्र नागर, ग्राम पोस्ट कटरिया, थाना कुर्सला, जिला कटिहार, बिहार से हैं। और मुझे दो ल, मुझे दो लड़की है सर।
क्या हुआ है? हाँ।
हम अ, sahara india में हम खेत बंधक रख करके पाँच लाख रखे थे बड़ी लड़की के लिए, दो लाख रखे थे छोटी लड़की के लिए पंद्रह साल के लिए।
अच्छा।
और सर अभी हम भूख से मर रहे हैं, पैसा सरकार नहीं दिया, कर्ज लेके शादी की लड़की का, और कर्ज वाला एक लाख सूद पर लिया है, चार चार लाख रुपया रिश्तेदारी दिया है पैसा। और अभी इतना भूख से मर रहे हैं, मेरे यहाँ खाने पीने का कुछ नहीं है।
हाँ।
और हम अभी
क्या?
कहाँ काम करते हैं आप अभी?
अभी हम दस दिन से सर सिक्योरिटी गार्ड में यहाँ उत्तर प्रदेश में बुलंदशहर जिला में सिकंदराबाद के बगल में कारखाना है, यहीं पर काम कर रहे हैं सिक्योरिटी गार्ड का। अभी पैसा अभी
उससे पहले कहाँ काम कर रहे थे आप?
उससे पहले सर भटके हैं, कलकत्ता लेदर कम्प्लेक्स में गए, एक दो महीना वहाँ सात आठ हजार रुपया नौ हजार रुपया महीना देता था, नहीं बचता।
हम्म। हम्म।
फिर दिल्ली आए, दिल्ली से भटकते भटकते हरियाणा होते हुए फिर यहाँ गए, कहीं नहीं काम मिला।
हम्म। हम्म।
फिर यहाँ एक ठो पोस्टर में हरियाणा अथी फैजाबाद में एक ठो पोस्टर देखे तो वहाँ पर फोन नंबर किए तो एक सिक्योरिटी गार्ड कंपनी से बात हुआ तो फिर यहाँ ड्यूटी दिया है। अभी दस दिन ड्यूटी ज्वाइन किए हैं, विश्वकर्मा पूजा ज्वाइन किए हैं। यहाँ पैसों नहीं मिला है, बहुत दिक्कत है। घर पर बाल बच्चा का पढ़ाई बंद हो गया, एक लड़का है, हम भी अकेले भाई हैं, पिताजी साधु हैं और लड़का का पढ़ाई भी खत्म हो गया, वो नशा यूज करने लगा है गलत के संगत में। अभी हम इतना दुख, हम प्रधानमंत्री को चिट्ठी भी लिखे थे कि मेरा बाल बच्चा का भविष्य खराब हो जाएगा, हो ही गया।
हम्म।
उसने कुछ नहीं सुना, उसने सेंट्रल रजिस्ट्रार को दे दिया। सेंट्रल रजिस्ट्रार में AmitShah बोले कि आवेदन के साथ बॉन्ड पेपर दीजिए, पैसा मिल जाए। फिर दिए, फिर बोला ऑनलाइन कीजिए, चौबीस अगस्त को ऑनलाइन किए तेईस ईस्वी में, अभी तक सर पैसा नहीं, कुछ नहीं मिला है और सब बिखर गया मेरा परिवार। एक लड़की है, कर्ज लेके कॉलेज में फिर फॉर्म भरे हैं।
हम्म।
अब बिल्कुल सही कह रहे हैं सर, इसका जांच भी करवा सकते हैं घर पर जाके। हम भूख से मर रहे हैं, जिंदगी में इतना दुख, इतना हमारे पास बारह तेरह बीघा जमीन है, कोसी किनारा में कुछ जमीन है नदी किनारे, और छह बीघा का मेन जमीन जो था वही बंधक रख दिए थे शादी के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोग किसान आदमी हैं, सब दिन खेती के हैं, इतना दुख कभी नहीं देखे हैं।
हम्म।
जो भी कह रहे हैं सही कह रहे हैं, सरकार जांच भी नहीं कर रहा है हमारे ऊपर कि इसको क्या स्थिति है, कुछ नहीं सुनता है कोई।
हम्म। हम्म।
सर तब आपका चैनल देखते थे, फोन किए, उठाए फोन कोई मैडम तो बोले कि कागज दीजिए, तब कागज दिए हैं भेज के सर।
हम्म।
इसमें मदद हमरा कर दीजिए सर, नहीं तो हम लोग यहाँ घटना हो जाएगा।
क्या मदद चाहते हैं, क्या मदद करें बताएं आप?
उसको सरकार से कोई निवेदन करवाइए कि हमको किसी तरह पैसा भी दे दे।
हम आपकी समस्या अपने चैनल के माध्यम से दिखाएं और लगातार दिखा भी रहे हैं।
हम
हम तो इतना ही कर सकते हैं कि आपकी जो परेशानी है हम जनता के बीच ला सकते हैं।
कोई कुछ लेके दुनिया में सर नहीं जाए। प्रधानमंत्री जो गुजरात को अमेरिका बना रहा है, क्या होगा उसको जनता को? हमारे इधर बहुत सारा निवेशक मर भी गया है सर, चिंता टेंशन। हम भी, हमारा शरीर यहाँ जानते हैं, आज हमको जो खाना मिला है इधर कच्चा रोटी हम रखे हैं, यहाँ पर दिया है खाने के लिए, जो हम नहीं खा पाए हैं।
हम्म।
बोले दिखाएंगे वहाँ रोटी, वहाँ रखे हैं कागज में मोड़ करके। इतना हम कमजोर शरीर हो गया, इतना दुख कभी नहीं था। हम लोग किसान आदमी खेती करते थे, किसी तरह गाय माल पाल करके जीवन गुजारा करते थे।
तो आप सहारा इंडिया में पैसा क्यों लगाए थे, क्यों इतना इन्वेस्टमेंट कर दिए हैं आप?
हमरे हमरे गांव जमीन बंधक, खेत बंधक रख करके पांच लाख रखे थे बड़ी लड़की के नाम से, छह साल में बोला था दुकान।
अरे तो भैया क्यों रखे थे, क्यों काहे रखे थे?
वो वहाँ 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 का सहारा का निवेशक सब मैनेजर सब गांव में घूमता था सहारा करके, इसमें फायदा होगा, लड़की है शादी के लिए जमा कर दो, ये सब जानता था, सबके बारे में कहते कह के वो पैसा जमा करवाता था। हमको किसी तरह सरकार से दिलाई, हम भूख से मर रहे हैं, किसी का अगर बीमारी हो जाएगा ना तो बच नहीं पाएगा हम लोग, इतना दुख में, हम देहात के आदमी हैं, किसी तरह जीवन अथी कर रहे हैं। यहाँ शहर कभी देखबो नहीं किए थे, इसी दुख में हम पूरा शहर भटके हैं। कलकत्ता लेदर कॉम्प्लेक्स में गए, दिल्ली में आए, दिल्ली से भटकते भटकते अभी यहाँ यूपीए में सिकंदराबाद के बगल में है कौन जगह टाइल्स फैक्ट्री है, इसी में हम सिक्योरिटी गार्ड का काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
मर गया आदमी सब, कितना मर गया, हमारे गांव में भी मरा है, चिंतन टेंशन सबसे, चिंता सबसे, हमारा भी शरीर कमजोर ऐसा लगता है, कोई कुछ खाना पीना अच्छा नहीं खाया जाता है।
चलिए हम कुछ देखते हैं, हम न्यूज बना के आपका ये वीडियो जो बातचीत हुआ है हम डालते हैं आपका।
सरकार भी जांच नहीं कराता है, हम जो हम जो लिखे भी हैं चिट्ठी तो जांच भी नहीं करा है कि झूठ लिखा है सही लिखा है।
आपका ये जो बातचीत है भाई साहब, हम अपने चैनल पर अपलोड करते हैं, जितना हो पाएगा हम जरूर मदद करेंगे आपको। देखते हैं हम क्या कर सकते हैं आपके परिवार के लिए, आपके बच्चे के लिए।
जी सर। एक लड़की और है, इंटर में पढ़ती है सर, और उसका शादी के लिए भी फिर हमको कहाँ से पैसा लाएंगे, ये यहाँ क्या देगा पैसा, क्या बचेगा, कुछ नहीं बोला है कि बारह पंद्रह हजार यहाँ देगा तो हम लोग खाएंगे पिएंगे रहेंगे, फिर क्या बचेगा हमको, क्या घर भेजेंगे खाने के लिए, शादी के लिए फिर पैसा कहाँ से लाएंगे हम, जब खेत बंधक रख करके हम जमा किए तो।
देख कितना कमा मिल रहा है अभी, कितना आपको सैलरी मिलेगा आपको? चलिए चलिए हम कुछ देखते हैं, उपाय करते हैं आपके लिए,
फिर एक लड़की और है हमारे पास शादी के लिए, अब पहले जो हम पांच लाख कर्ज लेकर शादी किए हैं वो पैसा कहाँ देंगे हम, खेत बंधक रख के सारा पैसा देंगे।
कुछ उपाय लगाते हैं भैया आपका,
अब बारह तेरह लाख रुपया कर्ज हो गया सर हमारे पास, ऊपर बारह तेरह लाख कर्ज हो गया है।
कुछ उपाय लगाते हैं आपके लिए, ठीक है।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, प्रणाम।
जरूर कुछ उपाय लगाते हैं आपके लिए। प्रणाम। जी हाँ, आपने सुना, ये है सहारा इंडिया पर विश्वास करने का नतीजा। ये है मौजूदा सरकार, भाजपा सरकार, मोदी सरकार पर विश्वास करने का नतीजा। ये भाई साहब मरने के मजबूर हैं, खाने खाने को तरस रहे हैं ये। अब तक कोई सुगबुगाहट नहीं है, कहीं कोई खबर नहीं है, कहीं कोई चर्चा नहीं है। आप दिल्ली आइए, प्रधानमंत्री मोदी जी के आवास का घेराव कीजिए, SEBI का घेराव कीजिए, सड़क पर आ जाइए दिल्ली में, संघर्ष कीजिए, तभी ये सरकार सुनेगी, ऐसे नहीं सुनने वाली। सब लोग एकजुट होइए, एक साथ होइए, सहारा परिवार के लोग, जितने भी लोग का पैसा फंसा हुआ है, किसान से लेकर मजदूर से लेकर जितने भी लोग हैं, सब दिल्ली आए, यहीं पर अपना जो करना है करें, तभी ये सरकार हरकत में आएगी। प्लीज जरूर शेयर करें इस वीडियो को। धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।